Hello friends, मैं सत्यजीत गायकवाड़ आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नई वीडियो जिसमें हम सीखने वाले हैं similarity practice set 1.3। Similarity ये चैप्टर की ये पार्ट 4 वाली चौथी वीडियो है। इससे पहले अगर आपने 3 वीडियो नहीं देखी तो जल्दी से जाकर वो 3 वीडियो देख लीजिए। आज हमारा टॉपिक है test of similarity of triangles, जिसमें हम सीखेंगे AA test, SAS test और SSS test. तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, India's first social e learning platform यानी कि Noon Academy is here for you. क्या है नून एकेडमी? तो यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं क्लास 9 से लेकर क्लास 12 तक की पूरी की पूरी लाइव क्लासेस, बिल्कुल ही फ्री। जी हाँ, daily free live classes till exam are done, free notes at the end of class, MCQ preparatory sessions, MHCET, NEET and other competitive exams की गाइडेंस भी आपको मिलने वाली है। उसके साथ ही आपको मिलेगा अनलिमिटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस। ये बिल्कुल पूरी की पूरी चीज़ें आपको मिलने वाली है बिल्कुल ही फ्री। तो जल्दी से जाइए और दिए गए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से नून एकेडमी ऐप डाउनलोड कीजिए और फ्री क्लासेस का मजा लीजिए। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हम सीखने वाले हैं test of similarity of triangles. तो उससे पहले हम सीखेंगे सिमिलर ट्रायंगल्स क्या होता है, सिमिलर ट्रायंगल्स हम किसे कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर दो ट्रायंगल्स दिए गए हैं। तो दोनों ट्रायंगल्स दिखने में तो लगभग एक जैसे हैं, triangle first and triangle second. Suppose triangle first is triangle ABC and triangle PQR, second triangle is PQR। तो दोनों ट्रायंगल लगभग दिखने में एक जैसे है, लेकिन दोनों का साइज डिफरेंट है। लुक सेम, दोनों का लुक कैसा है, सेम है, लेकिन साइज कैसी है, डिफरेंट है। दोनों की साइज डिफरेंट है। तो उसे हम क्या कहेंगे, उन्हें हम कहेंगे सिमिलर ट्रायंगल्स। उन्हें हम क्या कहेंगे, सिमिलर। They are similar. अगर साइज भी सेम होता तो उसे हम क्या कहते हैं, अगर साइज भी सेम होता तो उसे हम कॉन्ग्रुएंट कहते हैं। अगर लुक सेम है और साइज डिफरेंट है तो उसे हम क्या कहेंगे, सिमिलर कहेंगे। ये दोनों क्या है, सिमिलर ट्रायंगल्स है। अब इससे आगे क्या देखना है आपको कि सिमिलर ट्रायंगल में क्या होता है। सिमिलर ट्रायंगल में जो साइड्स होती है, साइड्स का रेशो सेम होता है। ये वाली साइड और ये वाली साइड, इसका जो रेशो आएगा वही रेशो इन दोनों साइड का आएगा और वही रेशो इन दोनों साइड का भी आ जाएगा। यानी कि तीनों साइड्स का जो रेशो है वो सेम आ जाएगा। उसके साथ ही जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं, ये वाला और ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल इक्वल मेजर होंगे। यानी कि सपोज ये वाला एंगल 80 डिग्री है तो ये वाला एंगल भी 80 डिग्री ही होगा। ओके, ये वाला angle suppose angle B is equal to 60 degree, तो एंगल Q भी 60 डिग्री होगा। और angle R equal to suppose 40 degree है तो एंगल C भी क्या होगा, 40 डिग्री होगा। मतलब corresponding angles equal. Similar triangles में क्या होता है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। करस्पॉन्डिंग एंगल्स के मेजरमेंट क्या होते हैं, corresponding angles are congruent and sides are in proportion. Sides क्या होता है, रेशो सेम होता है, साइड्स are in proportion. ये दोनों बातें आपको ध्यान में रखना है, एक एंगल्स are congruent and दो साइड्स are in proportion, किसकी, सिमिलर ट्रायंगल्स की। ये दोनों बातें आपको ध्यान में रखना है। तो आगे बढ़ते हैं, आगे हमें देखना है test of similarity of triangles. कौन कौन सी टेस्ट है? There are three test of similarity of triangles, AA test, SAS test और SSS test. अब ये AA test जो है उसे हम AAA test भी कह सकते हैं, एंगल एंगल एंगल, लेकिन तीनों एंगल शो करने की ज़रूरत नहीं है, दो ही एंगल शो किए तो भी काम चल जाएगा, इसीलिए इसे हम AA test कहेंगे। तो देखेंगे अब, पहले तो शुरुआत में हम देखेंगे AA test क्या होती है। AA test देखिए, there are two triangles, there are two triangles, triangle ABC, in triangle ABC and triangle PQR, there are two triangles. अब क्या है इसमें, एंगल A और एंगल P equal show किया गया है। Angle A is congruent to angle P, angle A is congruent to angle P। और दूसरी बात, angle B is congruent to angle Q and angle C is congruent to angle R। मतलब तीनों एंगल जो पहली पेयर, दूसरी पेयर, तीसरी pair, pair of angles, pair of angles क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। पेयर ऑफ एंगल्स क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। ए ए ए तीनों पेयर, यानी कि ये पहली पेयर, पहली जोड़ी, दूसरी जोड़ी और तीसरी जोड़ी, तीनों जोड़ियाँ यानी कि एंगल एंगल एंगल, तीनों जोड़ियाँ क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। मतलब ए ए ए टेस्ट कहेंगे उसे, और उसे ही हम शॉर्ट में तीनों एंगल शो करने की जरूरत तो नहीं है, मतलब दो ही शो कर सकते हैं फिर भी काम चल जाता है, उसीलिए हमें उसे क्या कहेंगे, ए ए टेस्ट। अगर ये तीनों एंगल की जोड़ी पेयर्स जो है वो कॉन्ग्रुएंट है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ट्रायंगल ABC जो है, triangle ABC is similar to triangle PQR, वो क्या है, सिमिलर है, और इसे ही हम क्या कहेंगे, ए ए टेस्ट। ओके, तो कुछ इस प्रकार हमें लिखना है। तीन पेयर कॉन्ग्रुएंट नहीं दिखाई, दो दिखाई तो भी चलेगा। क्यों चलेगा ये बात बोलता हूँ यहाँ पर। सपोज ये एंगल है 80 डिग्री, ये एंगल क्या है, अभी अभी एग्जांपल देखा हमने, ये भी क्या हुआ 80 डिग्री हुआ, ये 60 डिग्री है तो ये भी क्या हुआ 60 डिग्री, दो पेयर इक्वल है। अब इन दोनों की एडिशन कितनी आएगी, इन दोनों की एडिशन आएगी 140। बचा हुआ एंगल सी कितना आएगा, बचा हुआ एंगल सी आएगा 40। अब इन दोनों की एडिशन भी उतनी ही आ गई 140। अब बचा हुआ आर कितना आएगा, आर भी आएगा 40। मतलब जो बचा हुआ एंगल होता है वो अपने आप इक्वल हो जाता है अगर दो एंगल इक्वल हुए तो, मतलब दो पेयर्स हमें इक्वल शो करना होता है, उसीलिए हम इसे सिर्फ ए ए टेस्ट कहेंगे, ना कि ए ए ए टेस्ट। कौन सा आसान है पढ़ने में, ए ए टेस्ट जो है वो लिखने में और ध्यान में रखने में आसान है। दो एंगल की पेयर्स जो है करस्पॉन्डिंग एंगल्स, दो पेयर्स इक्वल शो करना होता है। ओके, तो आगे बढ़ेंगे। आगे दूसरी टेस्ट है SAS test. कौन सी टेस्ट है, SAS test. मतलब इसमें क्या है, side angle side, side angle side, SAS test. अब यहाँ पे देखो दो साइड दी गई है, ये वाली एक साइड और ये वाली दूसरी साइड, दूसरे ट्रायंगल में ये एक साइड और दूसरी एक साइड। अब इन दोनों साइड के बीच में, यस के बीच में ये ए आ गया यहाँ पर, तो इन दोनों साइड के बीच में जो एंगल है तो वो एंगल हमें कंसिडर करना है, वो एंगल इक्वल शो करना है। एक ही पेयर एंगल की, दूसरे दो एंगल की जरूरत नहीं है। दो साइड्स उनका रेशो और उसके बीच में जो एंगल है वो एंगल। अभी क्या करना है, इन ट्रायंगल KLM, अगर ये हमें टेस्ट प्रूव करनी है तो क्या करना है, in triangle KLM and triangle RST क्या है देखो, तो KL upon LM जो साइड दी गई है वो उसका रेशो क्या है देखेंगे, 1/2 है। KL की वैल्यू 1, LM की वैल्यू 2, मतलब रेशो क्या बना 1/2। And now also RS upon ST is equal to 1.5/3, 1.5 15, suppose इसे 15 और इसे 30 कंसिडर करें, 1/2 ही रेशो बनेगा। ओके, मतलब RS upon ST का रेशो भी कितना है, सेम है। मतलब फ्रॉम 1 and 2 क्या लिख सकते हैं हम, from 1 and 2 we can write that KL upon LM, ये दोनों साइड जो है इसका रेशो RS upon ST के रेशो जितना है, इसे हम ऐसे कह सकते हैं। या फिर हम इसे कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि ST upon LM या फिर RS upon, ये देखो ये न्यूमरेटर इधर जाएगा डिनोमिनेटर में, RS upon KL is equal to LM upon sorry RS upon KL is equal to ST upon LM। Okay, कुछ इस तरीके से, मतलब इन दोनों साइड का रेशो और इन दोनों साइड का रेशो इक्वल आ जाएगा। ओके, तो ये जो है दोनों साइड का रेशो तो इक्वल आ गया। अब एंगल कौन सा है, angle L is congruent to angle S, मतलब एंगल भी शो कर दिया हमने यहाँ पर। ये जो है ये गिवन पार्ट है। ओके, तो इसका मतलब क्या कि दोनों साइड का रेशो सेम, मतलब एस एस कंप्लीट। ओके, और उसके बीच का एंगल इक्वल, मतलब एंगल भी कंप्लीट, मतलब SAS test यहाँ पर सेटिस्फाई हो गई। और उसके बाद क्या लिख सकते हैं हम, triangle KLM is similar to triangle RST। Okay, कौन सी test, which test, the test is SAS test. Okay, तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद आगे देखना है, आगे है SSS test, यानी कि साइड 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 टेस्ट। तो साइड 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 टेस्ट में क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर दो एंगल दिए गए हैं, तो इसमें क्या होगा, इसमें सभी वैल्यूज़ जो है एंगल की, सपोज 1 2 3 है, तो ये वैल्यूज़ जो है, ये वैल्यू कैसी होगी, रेशो कैसा होगा, तीनों साइड्स का इक्वल होगा। तो ये भी क्या होगी, सपोज यहाँ पर XY 2 है 2, यहाँ पर YZ है 4 और XZ है 6। तो रेशो देखेंगे, रेशो क्या होगा, suppose in triangle PQR and triangle XYZ, पहली वाली साइड तो ये आ जाएगी QR, उसकी करस्पॉन्डिंग साइड कौन सी है, XY, Is equal to दूसरी वाली side PQ upon YZ is equal to PR upon XZ। ऐसा हमें प्रूव करना है, मतलब ऐसा हमें शो करना है। ये जो तीनों रेशो है, ये तीनों रेशो इक्वल शो करना है। ये बाद में लिखेंगे हम, लेकिन पहले हमने कंसिडर कर लिया, बाद में लिखेंगे। ओके, तो पहले क्या करेंगे, QR upon XY, इसका रेशो कितना है देखेंगे। QR is equal to 1 और XY is equal to 2 half, equation 1 बन गया यहाँ पर। दूसरा वाला रेशो कौन सा है, दूसरा वाला रेशो है PQ upon YZ, PQ upon YZ is equal to 2 upon 4, that is also equal to 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4। ओके, तो ये सेकंड इक्वेशन बन गया। तीसरा वाला इक्वेशन क्या है, तीसरा वाला ratio PR upon XZ is equal to 3 upon 6, 3 1 ज़ा 3, 3 2 ज़ा 6, ये वाला तीसरा इक्वेशन बन गया। अब इसके ऊपर से हम क्या लिख सकते हैं, ये जो है ये रेशो जो है इक्वल लिख सकते हैं, मतलब QR upon XY is equal to PQ upon YZ is equal to क्या बनेगा, PR upon XZ। तीनों रेशो क्या हुए, इक्वल हुए, फ्रॉम 1 2 and 3। Okay, अब क्या करना है, तीनों रेशो इक्वल है, मतलब तीनों साइड का प्रोपोर्शन सेम है, मतलब साइड साइड साइड, एंगल का कोई भी मतलब नहीं है यहाँ पर। मतलब यहाँ पर कौन सी टेस्ट यूज की गई है, टेस्ट कौन सी है, SAS test. लेकिन अब यहाँ पर अगर आप लिखोगे कि triangle PQR is similar to triangle XYZ, तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए साइड PQ और XY corresponding है नहीं है। देखिए XY के साथ करस्पॉन्डिंग कौन है, QR है। XY के साथ करस्पॉन्डिंग कौन है, QR। यानी कि यहाँ पर देखिए, अगर आपने ध्यान से देखा इस डायग्राम को तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या करना है। ये देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये वाली जो साइड है, ये वाली साइड इस साइड के ऊपर आ जाएगी। ओके, मतलब ये जो एंगल Q है ये आ जाएगा Y के ऊपर, और ये वाला जो एंगल है R ये आ जाएगा X के ऊपर। मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल्स जो कह सकते हैं हम, ये दोनों करस्पॉन्डिंग हो जाएंगे और ये दोनों। तो शुरुआत कैसे करनी है, शुरुआत कहाँ से करनी है, R से करनी है। RQP मतलब triangle RQP is similar to triangle XYZ। अगर ऐसे लिखा तो बराबर आ जाएगा, मतलब RQ, RQ मतलब QR, यहाँ पर XY मतलब XY corresponding side आ गई दोनों। उसके बाद QP यानी कि PQ is YZ, PQ और YZ दोनों करस्पॉन्डिंग है। उसके बाद ये वाली PR और ये वाली XZ, मतलब PR और XZ corresponding side. तो इसे हम कहेंगे 1 to 1 correspondence. अगर सपोज ऐसे दो ट्रायंगल्स है, ये बात भी ध्यान में रखना है, ये बात भी ज़रूरी है। सपोज ट्रायंगल ABC है और ट्रायंगल PQR है, तो ये जो करस्पॉन्डिंग एंगल होता है, ये सपोज ये दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल है, ये दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल से और ये दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल से, तो ए का करस्पॉन्डिंग एंगल P हुआ, मतलब ए का 1 to 1 correspondence किससे है, P से है। B का करस्पॉन्डिंग एंगल कौन सा है, B का करस्पॉन्डिंग एंगल है Q, मतलब B का 1 to 1 correspondence किससे है, C से, Q से। C का किससे है, R से, C 1 to 1 correspondence to R। और तीनों एक साथ कैसे लिखते हैं, तीनों A B C 1 to 1 corresponding to P Q R। और अगर सिमिलर ट्रायंगल जब हमें लिखना है तो वो 1 to 1 correspondence के हिसाब से लिखना है, मतलब ये R और X corresponding है, Q और Y corresponding है, P और Z corresponding है, इसीलिए हमने RQP लिखा, PQR नहीं लिखा। जब हम सिमिलर लिखते हैं, ट्रायंगल शो करते हैं, तब 1 to 1 correspondence से ही शो करना होता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमें देखना है properties of similar triangles. First property है रिफ्लेक्सिविटी, यानी कि triangle ABC is similar to itself, यानी कि ट्रायंगल ABC जो है, कोई भी ट्रायंगल वो खुद से सिमिलर होता है, पहली बात तो। दूसरी प्रॉपर्टी है if triangle ABC is similar to DEF, अगर एक ट्रायंगल दूसरे ट्रायंगल से सिमिलर है तो दूसरा ट्रायंगल पहले ट्रायंगल से सिमिलर हो सकता है, होना ही चाहिए। Triangle DEF is similar to triangle ABC, इसे कहेंगे सिमेट्री। तीसरी प्रॉपर्टी है if ABC similar to DEF, यानी पहला ट्रायंगल दूसरे ट्रायंगल से सिमिलर है, and DEF is similar to GHI, यानी कि दूसरा ट्रायंगल तीसरे ट्रायंगल से सिमिलर है, तो क्या होगा, पहला और तीसरा अपने आप सिमिलर हो जाएगा। इसे कहेंगे ट्रांजिटिविटी। ट्रांजिशन हो गया, पहले से दूसरा, दूसरे से तीसरा, फिर तीसरे से बाद में फिर एक बार पहला, तीसरा और पहला, इसकी जोड़ी सिमिलर आ जाएगी, तो इसे कहेंगे ट्रांजिटिविटी। उसके बाद practice set 1.3 देखना है। पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन तो ये है कि दो ट्रायंगल्स यहाँ पर शो किए गए हैं। थोड़ी सी डायग्राम कॉम्प्लिकेटेड लगती होगी लेकिन उतना ही कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। देखिए यहाँ पर सिमिलर है या नहीं है और which test ये पूछा गया है, which test वो पहले आंसर हम करेंगे। तो यहाँ पर कोई भी साइड दी गई नहीं है, एक भी side, there is no side, no measurement of side, side कोई भी दी गई नहीं है। तो इसका मतलब कौन सी टेस्ट होगी, ए टेस्ट। उसके लिए ये वाला एक पेयर कॉन्ग्रुएंट हम शो कर सकते हैं और दूसरा pair in triangle ABC and EDC, ABC और EDC जो है उसमें ये वाला एंगल कॉमन है तो वही शो करेंगे। In triangle ABC and triangle EDC क्या करना है हमें, angle ABC is congruent to angle EDC because each of 75 degree, दोनों का मेजरमेंट 75 है, इसका मतलब दोनों कॉन्ग्रुएंट है। और एंगल ACB ये वाला एंगल और एंगल ECD ये वाला, दोनों कॉमन है, तो angle ACB is congruent to angle ECD। इसका क्या मतलब हुआ, ये क्या है, रीजन क्या है, कॉमन एंगल, दोनों ट्रायंगल्स में कॉमन है, इसके लिए वो क्या है, इस वजह से वो एंगल, ये एक पेयर हो गई, ये एक जोड़ी और ये दूसरी जोड़ी, मतलब ए ए टेस्ट यहाँ पर यूज़ की गई है, ए ए टेस्ट। और ट्रायंगल कौन सा लिखेंगे, ट्रायंगल ये देखिए, सपोज ये बी और ये डी करस्पॉन्डिंग है, सी कॉमन है, यानी बी सी अगर हुआ तो यहाँ से डी सी आ जाएगा, मतलब ए बी सी हुआ तो ई डी सी आ जाएगा। Triangle ABC is similar to triangle EDC, okay, because AA test. Okay, first question finish, एकदम आसान था। उसके बाद question number second, are the triangles are similar, similar है या नहीं, बाय which test. Test तो आपको सामने दिख रही होगी, 1 2 3, तीनों साइड, 1 2 3, तीनों साइड। कौन सी टेस्ट है? S S S test, S S S S test, side side side. क्या करना है, in triangle PQR and triangle LMN, एक एक रेशो लेना है। पहले तो रेशो लेना है PQ upon LM का is equal to 6/3 आ जाएगा, is equal to 2/1 आ जाएगा, इक्वेशन नंबर 1 दे देंगे। दूसरा रेशो लेना है QR upon MN का, QR upon MN की वैल्यू क्या है 8, 8/4, that is equal to 2/1, that is equation number 2। और तीसरा रेशो क्या आ जाएगा, तीसरा रेशो आ जाएगा PR upon LN का, PR upon LN is equal to 10/5, that is equal to 2/1। तीनों रेशो क्या बने, इक्वल बने। तीनों रेशो इक्वल है तो शो करना है, क्या शो करना है, PQ upon LM is equal to QR upon MN is equal to PR upon LN। तीनों रेशो क्या है, इक्वल है। तीनों इक्वेशन लिख देना है from 1 2 and 3, from 1 2 and 3। Therefore side side side, तीनों रेशो यहाँ पर बन गए। Therefore triangle PQR is similar to triangle LMN। Which test, कौन सी टेस्ट है, S S S test. Okay, तो कुछ इस तरीके से सॉल्व करना है। उसके बाद as shown in the figure, two poles of height 8 meter, ये इसकी हाइट 8 मीटर है और दूसरी की हाइट 4 मीटर है, दो पोल्स है, are perpendicular to the ground, ये नीचे वाला ग्राउंड है। ओके, तो उसके बाद if the length of the shadow of smaller pole, smaller pole की जो शेडो है वो 6 मीटर है, ये जो छोटा वाला पोल है इसकी ये शेडो है, शेडो यानी कि उसकी छाव, परछाई, परछाई क्या है 6 metre. Then how long will be the shadow of the bigger pole at the same time. Same time ये बात ध्यान में रखना है, सेम टाइम मतलब ये एंगल क्या हो जाएगा, सनरे जो है सनलाइट उसका एंगल सेम हो जाएगा सेम टाइम मतलब। तो ये वाली जो शेडो है बड़े पोल की वो कितनी होगी वो हमें फाइंड करना है। Therefore both poles cast shadow at same time, both poles cast shadow at same time, Okay, therefore angle P is congruent to angle A, angle P is congruent to angle A because angle of sunlight with pole, angle of sunlight. अब क्या होगा यहाँ पर देखिए, A at a time मतलब सन तो यहाँ पर है, सेम एंगल फॉर्म करेगा दोनों पोल्स के साथ। ओके, तो वही ध्यान में रखना है। और दूसरी बात तो एंगल are और angle C, angle R is congruent to angle C. Why? They are poles, poles are perpendicular to the ground, poles are perpendicular to the ground, to ground. Okay, तो ये बात ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर एक जोड़ी, यहाँ पर दूसरी जोड़ी, A A test, therefore triangle PQR is similar to triangle ABC। Which test? AA test. अब क्या करना है, ए ए टेस्ट है तो इसकी साइड्स जो है वो प्रोपोर्शन में होगी। साइड्स मतलब कौन सी साइड लेना है, PR upon AC is equal to QR upon BC। तीसरी साइड, तीसरे रेशो की हमें ज़रूरत नहीं है। अब ये रेशो किसका है, करस्पॉन्डिंग साइड्स का ऑफ सिमिलर ट्रायंगल्स। अब शॉर्ट में ये लिखना है, corresponding sides of similar triangles. जब हम ट्रायंगल सिमिलर शो करने के बाद उसका रेशो इक्वल बताते हैं तब उसे हमें लिखना है corresponding sides of similar triangles. उसके बाद क्या करना है, वैल्यू पुट करना है। PR कितनी है 4 अपॉन AC कितनी है 8। उसके बाद QR कितना है, QR 6 upon BC कितना है x। Therefore 4 into x, sorry 4 1 ज़ा 4, 4 2 ज़ा 8, 1 into x that is x, 6 into 2 that is 12। मतलब कितनी हुई शेडो, कितनी आ गई उसकी, therefore shadow of bigger pole कितनी होगी, shadow of bigger pole will be 12, कितनी 12 मीटर्स। ओके, ये हो गया हमारा आंसर। ओके, कुछ इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना था। उसके बाद आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 4। यहाँ पर दिया गया है in triangle ABC AP is perpendicular to BC। ये देखिए AP is perpendicular to BC and BQ is perpendicular to AC, BQ is perpendicular to AC। Then ये दिया गया है जो कुछ भी है देखिए, then prove that triangle CPA is similar to triangle CQB। देखिए सिंपल है, जो ट्रायंगल दिया गया है वो लिख लेंगे। In triangle CPA and triangle CQB, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। देखिए in triangle CPA and triangle CQB क्या करना है, शो करना है सिमिलर है करके। तो देखिए सिंपल यहाँ पर एक दिया गया है आपको, एंगल C common है, बराबर, एंगल C common है, और उसके बाद P and Q तो 90 डिग्री है, angle P is congruent to angle Q because each of 90 degree, दोनों क्या है 90 डिग्री है। और एंगल C जो है, angle C is congruent to angle C, क्या है कॉमन एंगल है, तो हो गई AA test. क्या है कॉमन एंगल है, कौन सी टेस्ट है AA test. Therefore triangle CPA is similar to triangle CQB, क्या है AA test है। ओके, ये तो प्रूव हो गया, इतना तो क्वेश्चन फाइंड हमने सॉल्व कर दिया। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद AP दिया गया है, BQ दिया गया है, BC दिया गया है, AC find out करना है, यानी कि इसका रेशो हमें लेना है। AP यहाँ पर देखिए ये वाला AP मतलब AP उसकी करस्पॉन्डिंग साइड कौन सी बनेगी, देखिए AP उसकी करस्पॉन्डिंग साइड बनेगी BQ। ये देखिए यहाँ पर AP upon BQ is equal to क्या आएगा, दूसरा क्या दिया गया है BC दिया गया है, BC, okay BC कितना है BC upon, हाँ BC भी दिया गया है यहाँ पर, क्या है एक मिनट, ये हम अलग मेथड से सॉल्व करेंगे। अब ट्रायंगल ABC जो है, area of triangle ABC, area of triangle ABC is equal to area of triangle ABC show करेंगे, is equal to area of triangle ABC। अब एरिया ऑफ ट्रायंगल ABC क्या है, half into base into height. अब ये बेस ले लेंगे BC multiply by height क्या होगी AP, height क्या बनेगी AP is equal to half into base into height. अब ये बेस लेंगे AC, AC क्या लेंगे बेस इंटू ये BQ क्या बन जाएगी height, BQ half into base into height. अब यहाँ पर half half get cancel, BC और AP की वैल्यू पुट कर देंगे। यहाँ पर BC कितना है 12 है, मल्टीप्लाइड बाय AP कितना है 7 is equal to AC कितना है, AC find out करना है, इस मल्टीप्लाई बाय BQ कितना है, BQ है 8। ओके, 12 7 84, that is equal to AC into 8, और उसके बाद 84, 8 मल्टीप्लाई है डिवाइड में आ जाएगा डिनोमिनेटर में, AC is equal to क्या 84 upon 8, AC is equal to कितना आया 8 1 ज़ा 8, 8 0 0 और 8 5 ज़ा 40, 10.5। ओके, कुछ इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना था। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 क्या करना है, दिया गया है PQ is parallel to side SR, PQ और SR क्या है पैरेलल है। तो सिंपल सादी बात यहाँ पर दी गई है, PQ और SR parallel है, ये वाला एक ट्रायंगल कंसिडर करना है और ये वाला एक ट्रायंगल कंसिडर करना है। क्यों कंसिडर करना है, देखिए यहाँ पर AR दी गई है, AR side जो है वो यहाँ पर है। ओके, उसके बाद AP दी गई है वो यहाँ पर है, उसके बाद AS जो है वो यहाँ पर है, उसके बाद और कौन सी साइड AQ, AQ ये यहाँ पर। उसके बाद क्या करना है, SR और PQ से हमें प्रूव करना है, SR और PQ मतलब ये जो साइड है और ये जो साइड है इसका हमें कुछ भी मतलब नहीं है वहाँ पर। तो देखिए क्या करना है, दोनों ट्रायंगल कंसिडर करना है, in triangle PQR and triangle PQA और triangle RSA, PQA and RSA। क्या करना है यहाँ पर देखिए, एंगल A जो है, angle A is congruent to angle A, दोनों इधर भी A और इधर का A जो है वो क्या है, अपोजिट एंगल्स है। क्या है, अपोजिट एंगल्स। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमें देखिए ये PQ और SR parallel दी गई है, PQ is parallel to SR, therefore ये जो पैरेलल साइड है इससे हमें यहाँ पर Z shape में जो एंगल बनते हैं वो क्या होते हैं, अल्टरनेट एंगल्स होते हैं। तो यहाँ पर एंगल Q और यहाँ पर angle S, angle Q is congruent to angle S, which angles, they are alternate angles. Okay, अब ये वाला एक एंगल, ये वाला एक एंगल, ए टेस्ट यहाँ पर हमें सेटिस्फाई हो गई, ए टेस्ट यहाँ पर सेटिस्फाई हो गई, तो इसका मतलब क्या, triangle PQA is similar to triangle RSA। Okay, तो angle triangle PQA is similar to triangle RSA। अब करना क्या है, रेशो इक्वल शो करना है। तो अब रेशो क्या है, अब देखिए यहाँ पर जो साइड है, <clears throat> side PQ upon side PQ upon यहाँ पर क्या लेंगे, देखिए इस इधर से शो करेंगे PQ और RS, PQ upon RS जो है, RS को हम यहाँ पर SR ले लेंगे क्योंकि यहाँ पर SR दी गई है। उसके बाद QA यानी कि AQ is equal to AQ upon क्या लेंगे, AS, AQ upon AS। उसके बाद क्या करना है, AQ upon AS। उसके बाद AP upon क्या करना है, AR। तीनों साइड क्या हो गई, तीनों रेशो सिमिलर रेशो म्हणजे corresponding sides of similar triangles. Okay, therefore PQ और SR का हमें तो शो करना है, PQ और SR show करना है, इसे हम एज it is रख देंगे, PQ upon SR is equal to, इसका रेशो देखेंगे कितना हो गया, तो इसका रेशो देखेंगे AQ जो है, AQ 5AQ is equal to AS, तो AQ as it is रख देंगे। ये जो AS है, AS इसकी वैल्यू डाल देंगे AQ, 5AQ, 5AQ देखिए यहाँ पर दी गई है, is equal to AP जो है एज it is रख देंगे, और AR की वैल्यू ये देखिए यहाँ पर AR is equal to 5AP, 5AP। तो यहाँ पर AQ AQ cancel, यहाँ पर AP AP cancel, तो बचा क्या, PQ upon SR, यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो 1 है, 1/5, यहाँ पर भी 1/5, दोनों लिखने की जरूरत नहीं है, एक बार लिख देंगे 1/5। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, 1 into SR SR, 5 into PQ 5 PQ। अब यही तो शो करना था, SR is equal to 5 PQ, hence proved.
हो गया, ओके, ज़्यादा मुश्किल नहीं था। ओके चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब ये वाला क्वेश्चन भी कुछ उसी प्रकार सॉल्व करना है। क्या करना है, ये दो ट्रायंगल कंसिडर करना है, दोनों ट्रायंगल सिमिलर शो करना है, दोनों ट्रायंगल सिमिलर शो करने के बाद दोनों की करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो लेना है। अब देखिए कुछ इस तरीके से, ये देखिए हमने क्या किया, पहले तो ट्रायंगल सिमिलर शो किए, उसके बाद करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो लिए, वैल्यू पुट करके सॉल्व कर दिया। तो इसमें भी कुछ वैसे ही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, ये वाला क्वेश्चन भी उसी प्रकार सॉल्व करना है। ये दोनों ट्रायंगल कंसिडर करने हैं, दोनों ट्रायंगल सिमिलर शो करने हैं, सिमिलर शो करके उसमें वैल्यू पुट करके उसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके आंसर निकालना है। अब देखते हैं कितने बच्चों को ये समझ में आता है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। ये वाले क्वेश्चन जो है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5 और 6 सेम करना है सॉल्व। उसके बाद देखेंगे क्वेश्चन नंबर 7। अब इसमें भी कुछ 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 थोड़ा थोड़ा सेम है, लेकिन ये क्वेश्चन पूरा देख लेंगे क्या है। देखिए तो इसमें ये जो प्रूव करना है वो पहले तो देखेंगे वो सेगमेंट्स कहाँ पर है। DE देखिए यहाँ पर है, ये DE यहाँ पर है। उसके बाद BE जो है, BE कहाँ पर है ये देखिए इधर, CE ये देखिए यहाँ पर, उसके बाद TE जो है वो यहाँ पर है। तो इसका मतलब ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल हमें कंसिडर करना है। कौन सा ट्रायंगल है, In triangle TBE and triangle DCE। अब यहाँ पर तो देखिए क्या क्या दिया गया है। ये एंगल E जो है, एंगल E वो क्या है, अपोजिट एंगल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल, मतलब दोनों कॉन्ग्रुएंट, इधर भी E है और इधर भी E है। देखो अपोजिट एंगल्स क्या है वो, अपोजिट एंगल्स है। ओके, तो उसके बाद क्या करना है, AB और DC तो पैरेलल है, क्यों? क्योंकि ABCD is a parallelogram. ABCD क्या है, ABCD is parallelogram. तो पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड क्या होगी, पैरेलल होगी, मतलब AB is parallel to CD। Okay, and therefore AB को आगे बढ़ाते हुए यहाँ तक ले आया गया है, मतलब BT जो है वो भी पैरेलल है किससे, CD के साथ। ओके, तो इंक्रीज किया गया है, AB को यहाँ पर एक्सटेंड किया गया है, तो ये भी साइड, ये साइड जो है ये भी किससे पैरेलल होगी, CD से। तो अब पैरेलल है तो यहाँ पर देखिए कुछ ऐसा शेप फॉर्म हुआ है, यहाँ एक एंगल है और यहाँ एक एंगल है, वो उन्हें हम अल्टरनेट एंगल्स कहेंगे। ओके, तो यहाँ तो एंगल है B और यहाँ एंगल है C, मतलब angle B is congruent to angle C, इन्हें क्या कहेंगे हम, अल्टरनेट एंगल्स। ओके, क्या है ये, अल्टरनेट एंगल्स। अब एक जोड़ी यहाँ पर और एक जोड़ी यहाँ पर, कौन सी टेस्ट यूज करी है यहाँ पर, AA test, angle angle test. कौन सा ट्रायंगल है, ट्रायंगल कौन से सिमिलर है, triangle TBE is similar to triangle DCE। तो ये ट्रायंगल सिमिलर हो गए। अब क्या करना है, करस्पॉन्डिंग साइड लेना है। ट्रायंगल TBE और ट्रायंगल DCE में, TBE में क्या है देखिए, TB upon ये साइड इधर की क्या आ जाएगी DC is equal to BE, उसके बाद क्या आएगा BE upon ये साइड आ जाएगी CE is equal to TE, ये देखिए यहाँ पर TE और इधर से DE, TE upon DE। तीनों जो रेशो है साइड का, तीनों साइड्स का रेशो जो है उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम क्या कहेंगे, corresponding sides of similar triangle CSST। अब इसका तो कोई मतलब ही नहीं बनता क्योंकि ये हमें क्वेश्चन में दिया गया नहीं है, ये चारों साइड खाली दी गई है, तो इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे BE into DE, BE into DE या DE into BE, कुछ भी लिखो, DE into BE is equal to TE into CE या CE into TE, CE into TE। अब ये जो है यही तो हमें प्रूव करना था, देखिए सेम है, ओके सेम, हेंस प्रूव्ड, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या दिया गया, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन। क्या करना है, triangle ABP is similar to triangle CDP। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, ये वाला जो रेशो है ये दिया गया है ऑलरेडी, मतलब in triangle ABP is and triangle CDP ये वाला रेशो दिया गया है AP upon CP is equal to BP upon DP। Side देख लेंगे एक बार, AP ये देखिए यहाँ पर है, यहाँ पर, उसके बाद CP यहाँ पर है, और दूसरी BP और DP कहाँ पर है, BP देखिए यहाँ पर और DP यहाँ पर। तो उसका रेशो दिया गया है, मतलब दो साइड्स दी गई है और उसके बीच का एंगल देखिए, ये वाला एंगल कौन सा है, angle P is congruent to angle P। क्या है ये तो दिया गया है, रेशो तो दिया गया है, इसे गिवन लिख देंगे, और साइड यार एंगल जो इक्वल दिया गया है, दिखाया गया है हमने, तो इसे क्या कहेंगे, opposite angle, vertically opposite angle. तो क्या हुआ यहाँ पर, कौन सी टेस्ट हुई यहाँ पर, ये दोनों साइड्स और उसके बीच का एंगल, मतलब साइड साइड उसके बीच का एंगल, SAS test. क्या किया हमने यहाँ पर, triangle ABP is similar to triangle CDP show कर दिया, किससे, कौन सी टेस्ट, SAS test. कुछ इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन हमें सॉल्व करना था, एकदम आसान सवाल था। उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन देख लेंगे और उसके बाद ये वाला वीडियो यहाँ पर स्टॉप कर देंगे। 9, क्वेश्चन नंबर 9 शो क्या करना है, prove that CA square is equal to CB into CD। पहले तो ये साइड कहाँ पर है देख लेंगे, CA कहाँ पर है, CA ये देखिए यहाँ पर स्क्वायर है, मतलब ये दो बार आने वाली है साइड, ओके। उसके बाद CB ये देखिए यहाँ पर, CD कहाँ पर है, ये देखिए यहाँ पर, मतलब इसका मतलब क्या कि ये एक साइड आने वाली है दो बार, मतलब एक बार आ जाएगी इस ट्रायंगल में और एक बार आ जाएगी इस वाले ट्रायंगल में। ओके, तो ट्रायंगल कौन सा कंसिडर करना है ध्यान में आ गया, इन ट्रायंगल ABC, पहला तो ये ट्रायंगल जो है ABC, और उसके बाद कौन सा ट्रायंगल D, पहला ट्रायंगल ABC और दूसरा ट्रायंगल DAC। क्यों, देखिए यहाँ ये जो A है, एंगल A, ये कौन से एंगल से सिमिलर इक्वल है, कौन से एंगल के साथ, एंगल D के साथ इक्वल है। तो इसकी शुरुआत A से की, तो इसकी शुरुआत दूसरे ट्रायंगल की शुरुआत किससे होगी, ट्रायंगल D से होगी। अब C तो कॉमन है, C तो लास्ट में आने वाला है, तो बचा क्या यहाँ पर DAC, DAC। कुछ इस तरीके से हमें लिखना है, मुश्किल ज़्यादा नहीं है, बस सोच के थोड़ा सोच समझ कर लिखना है। अगर यहाँ पर गलत हो गया तो आगे पूरा गलत हो जाएगा। अब क्या करना है यहाँ पर देखिए, एंगल BAC जो है, angle BAC is equal to angle ADC दिया गया है। ओके, ये जो एंगल है, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये इक्वल दिया गया है। अब एंगल C जो है, एंगल C यानी angle ACB is congruent to angle DCA, ये तो क्या है, ये दिया गया है पहला एंगल, इसे हम गिवन लिख देंगे। दूसरा एंगल जो है, दूसरा एंगल क्या है, दूसरा एंगल कॉमन है, एंगल C common angle. तो अब क्या हुआ, एंगल एंगल टेस्ट यहाँ पर यूज की गई है, क्या की गई है, एंगल एंगल टेस्ट। अब एंगल एंगल टेस्ट से क्या है similar, triangle ABC is similar to triangle DAC, triangle ABC is similar to triangle DAC। Therefore अब इसकी करस्पॉन्डिंग साइड क्या होगी, प्रोपोर्शन में होगी, यानी कि AB upon AD is equal to BC upon AC is equal to AC upon DC। अब क्या करना है, ये वाली साइड इसकी ज़रूरत नहीं है हमें, तो क्या लिखना है, BC upon AC is equal to AC upon DC। ये वाली साइड कंसिडर करना है और cross multiply, AC into AC AC square is equal to BC into DC। Okay, अब इसे AC को कैसे लिखेंगे, CA लिखेंगे, कोई भी उसको CA लिख दिया तो कोई प्रॉब्लम होगा नहीं होगा, CA लिख देंगे, CA square is equal to BC को CB लिख देंगे और DC को CD लिख देंगे। ओके, हो गया, that is hence proved. Okay, तो कुछ इस तरीके से बहुत ही आसान से सवाल थे, ज़्यादा मुश्किल नहीं थे, बहुत से बच्चों को मुश्किल लगते होंगे। अगर आपको ये पूरे के पूरे क्वेश्चन समझ में आ गए, पूरा प्रैक्टिस सेट, पूरा वीडियो समझ में आ गया और आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.